पर देहिए कि न्यूव स्टार्ट की स्टोरीलाइन के सोर बढ़ती है या नहीं आइए होब वीडियो आपको पसंद आएगी तो लाइक करना मत बोलेगा तो बढ़ते हैं वीडियो तरफ और शुरू करते हैं वीडियो पहल बजा के इस मेकडाउन की शुरूआ शेन मेकमेन के सेगमेंट से हुई, रिंग में आके उन्होंने रिंग एनॉ deshalb से अपने आपको इंटर्डेउस करवाया शेन मेकमेन कहते हैं कि मैं यहाँ अपने बारे में कुछ भी बात करने नहीं आया हूँ, मैं यहाँ बात करने आया हूँ रोमन रेंज की और खास करके उस बारे में जो रोमन रेंज ने मेरे फादर के साथ किया लास्ट वीक, इसके बाद शेन मेकमेन ने लास्ट वीक की फु मैंने इसके बारे में काफी सोचा क्या हम Roman Reigns पर बड़ा फाइन लगा सकते हैं, क्या हम Roman Reigns को सस्पेंड कर सकते हैं, या Roman Reigns को टर्मिनेट करना चाहिए, मतलब फायर कर देना चाहिए, वहीं सब कुछ आच स्रेटल होगा, वो भी इस रिंग में, तो Roman Reigns सुनो, तुम मेरे ल उससे पहले इलायस की एंट्री होती है और उनोंने आके पीचे से रोमन रेंज को मारना चाहा, रोमन रेंज पल्टे और उलायस کو पंचचच्ड़ दिया, इसका फायदा बिना देरी करे हुए शेन मेकमैन ने उठाया और उनोंने रोमन रेंज के उपर अटेक कर दिया, थोड इसके बाद मैं फिन बेलर वर्सेज आंदरादे के बीच मैश दिखा, शेक अप में अंदरादे को रॉ में ट्राफ्ट कर दिया गया था, बट उने वापिस इस स्मैक डॉन में लाया गया है, दौनों की बीच अच्छा मैश दिखा, कुछ हाई फ्लाइंग मूव्स इस मैश म बाहर मारा, उसके बाद लार्स जिंदर की और बड़े बट जिंदर महल वहां से भाग खड़े हुए, बट सुनील और समीर नहीं बच पाए, लार्स ने इन दौनों को कुट डाला, वहीं आठ रूज ने भी एंट्री मारी, और आके लार्स को 6-7-5 दिये, बट इतना काफ बैकी लिंच ने मुझे स्मेक डाउन चेंपियंशिप के लिए नहीं हराया था, मैं चाती हूँ कि बैकी लिंच यहां आएं और एक्स्प्लेंट करें कि वो कैसे सोच सकती हैं कि वो चेंपियंशिप के लिए सही हैं, जबकि वो मुझे हरा नहीं पाई है, बैकी लिंच आत और मैं तुम्हें पहले काफी बार हरा चुकी हूँ इस वज़े से मैंने रॉंडा रोजी को बीट करा क्योंकि मैं जानती थी कि मैं तुम्हें पहले भी हरा चुकी हूँ शारलेट फ्लेर कहती है कि तुम्हारे पास हारने को बहुत कुछ है बड मेरे पास हारने लिए कुछ भी नहीं है चिंता मत करो money in the bank में लेसी इवान के बाद मैं लाइन में हूँ और इसे वापस हासिल करूँगी बैकी कहती है ओ तुम लाइन में हूँ बड़ तो मैं पूछना चाहिए था मैं क्या चाहती हूँ यहां बहुत woman है मैं उनके खिलाफ defend करूँ क्योंकि मैं new challenges face करना चाहती हूँ इसको बैले के entry होती है वो कहती है शेक अप का मतलब fresh start से था बड़ हम यहां फिर से वही पुरानी चीज़ें देख रहे हैं मैं जानती हूँ तुम शारलेट फ्लेयर को कितनी बार हरा चुकी हो बड़ मुझे अभी तक तुम एक बार भी नहीं हरा पाई हो इ इसके बाद हमें कौफी किंस्टन वर्सेज नाका मूरा के बीच मैच दिखा जैवियर वोट्स और के अनौंस टेविल के पास बैटे थे मैच काफी सही दिखा इनके बीच दौनों ने अच्छे मूज दिखाए बड़ यह मैच इसकी वज़े से जीत यहां कौफी किंस्टन की हुई इसके बाद न्यूडे ने मिलकर रूसेव और नाका मूरा को मारा और इसके बाद केविन ओंस ने शबको शौक करते हुए कौफी किंस्टन और जैवियर वोट्स की उपर अटेक कर दिया और दौनों को बुरी तरे मारा केविन ओंस अब हील बन चुके हैं इसकी उ गोमन रेंस का पाला अब अथोरिटी से पढ़ चुका है और उसमें अलायस भी अथोरिटी का साथ दी रहे हैं वही मनिन दबैंक पीपीव में बैक के लिंच रौ और स्मैक डाउन दौनों टाइटल अलग अलग डिफेंड करेंगी यानि की मैच लड़ने वाली हैं दौनो चाला अलग बैक के लिलगज से वोरिटी को मयाँ भी चिए सुना दcca सांवा धूका है प्र लावने अलग विल में दौनों आख लड़का हम थोरिक बाम करेंगी यानिस्रूम